नमस्कार, मैं आपकी vastu guru मान्या। आज मैं आपको बताने जा रही हूँ नर्मदेश्वर शिवलिंग के क्या फायदे होते हैं, उसको घर में रखने से क्या आपको आ, सही दिशा मिलती है। आइए जानते हैं। घर में नर्मदेश्वर की जो स्थापना होती है वह ज़रूर करनी चाहिए। ये आपको भय से मुक्त रखता है। इसके साथ ही आपके सभी काम इससे जो है बनने लगते हैं और आपको यह बहुत ही मददगार साबित भी होता है। हर रोज इस शिवलिंग की पूजा करने से सभी प्रकार के जो रोग होते हैं वह मुक्त हो जाते हैं। इसके साथ ही यह आपको आपके परिवारजनों में एक जो भी संकट आता है उसको वह टाल सकता है। यदि आप किसी काम के लिए बहुत अधिक प्रयास कर रहे हैं लेकिन किसी कारण वह काम आपका सफलता से हो नहीं पा रहा है, तो इस स्थिति में नर्मदेश्वर शिवलिंग की पूजा बहुत ही असरदार होती है। नर्मदेश्वर शिवलिंग भाग्योदय से भी कल्याणकारी साबित होता है। अगर हम बात करें नर्मदेश्वर शिवलिंग की, तो ये प्रतिदिन इनकी पूजा करने से घर में सुख समृद्धि का के साथ साथ आपको घर में शांति का भी वास होता है। माना जाता है कि इनकी पूजा करने से घर में धन धान्य तो आता ही है, वैभव भी आता है और ज्ञान और ऐश्वर्य की भी प्राप्ति होती है। नर्मदेश्वर शिवलिंग की स्थापना करने से घर में सभी प्रकार के नेगेटिव एनर्जी जो होती है वह घर से दूर ही रहती है। इसके अलावा यह शिवलिंग जो है शारीरिक कष्टों को, जो परेशानियां आपको शारीरिक परेशानियां आती हैं उससे भी छुटकारा दिलाने में बहुत ही मदद करता है। इसको जो है आजमा के देखें, आप अपने घर में नर्मदेश्वर शिवलिंग को लाकर उसकी पूजा करके देखें। नर्मदेश्वर शिवलिंग से जो है आपको जो अकाल मृत्यु होती है उसकी संभावना भी कम हो जाती है। वेद पुराणों के अनुसार भी अगर देखें तो जिस स्थान पर नर्मदेश्वर शिवलिंग का वास होता है वहां काल और यम ये प्रवेश भी नहीं लेते हैं। तो है ना कितने सारे फायदे नर्मदेश्वर शिवलिंग के। तो अगर आप भी शिवलिंग पूजा करते हैं तो आप अपने घर पे नर्मदेश्वर शिवलिंग को जरूर स्थापित करें, उनकी रेगुलर पूजा करें, आपके घर में पॉजिटिविटी आएगी। मैं आपको कल फिर मिलूंगी अपनी एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए अपनों का ख्याल रखें, अपना ख्याल रखें। हमारी इस वीडियो को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और हमारे साथ इसी तरीके से बने रहें। आप सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि आपको नोटिफिकेशंस मिल सके। नमस्कार।
आप देख रहे हैं Saugandh TV, सौगंध वतन की।